ऑर्गेनिक अंगूर, फलों की रानी। रानी में ही पावर होता है और रानी ही माँ बन सकती है। तो ये ऑर्गेनिक अंगूर का लंबा सेमिनार यानी कि कायाकल्प सेमिनार, एक ऐसा सेमिनार जिसमें कब्ज़ से लेके कैंसर तक सारी बीमारियाँ जो भी है चली जाए। कायाकल्प सेमिनार से तन और मन दोनों की शुद्धि होती है, क्योंकि केवल तन की सफाई ज़रूरी नहीं है, लेकिन तन की सफाई ना करो तो मन की सफाई भी नहीं हो सकती है। तन और मन दोनों को साफ करना है तो कायाकल्प सेमिनार उत्तम है। ये सीज़न अंगूर की केवल डेढ़ दो महीना रहती है, इकतीस मार्च तक। बस पूरे साल का जो भी निचोड़ है वो आप ये दो महीने में आप अपने स्वास्थ्य का पूरा लाभ ले सकते हैं, फरवरी और मार्च। क्योंकि ये फलों की रानी पे जो एक आहार रहता है, एक ही आहार पे कायाकल्प, और वो भी ऑर्गेनिक अंगूर। हम मार्केट के अंगूर नहीं बोलते हैं क्योंकि मार्केट के अंगूर में भरपूर पेस्टिसाइड्स होता है और ऑर्गेनिक अंगूर हमेशा ऑर्गेनिक चीज़ों पे ही कायाकल्प करना चाहिए तो ही फ़ायदा होता है, अन्यथा हम ज़्यादा बीमार हो जाते हैं। तो आप ऑर्गेनिक अंगूर के लंबे सेमिनार में आइए और स्वयं स्वानुभव कीजिए कि आप कैसे थे और कैसे हो गए। केवल दस दिन का रिज़ल्ट इतना अच्छा होता है कि इंसान जब वापस घर जाता है सेमिनार से लौट के, तो अड़ोस पड़ोस वाले पूछते हैं कि कौन से ब्यूटी पार्लर हो के आए, क्योंकि जैसा अंगूर का लस्टर होता है वैसा ही अपने स्किन का लस्टर हो जाता है। और हम कायाकल्प से समझो 20-25 साल छोटे लगने लगते हैं। तो ये सेमिनार का आप महत्व समझिए और ज़रूर पधारिए। धन्यवाद। प्रणाम।